Hi friends, welcome to Everstudy Classes. अगर मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है तो एक बार चैट बॉक्स में यस लिख देना। Very good morning my dear friends. अगर मेरी आवाज आप तक क्लियरली पहुंच रही है तो एक बार चैट बॉक्स में यस लिख देना ताकि आज का सेशन हम स्टार्ट कर सकें। चलिए, तो आपके मैसेजेस आ रहे हैं कि यस सर आपकी आवाज सुन पा रहे हैं। सबको very good morning, hi hello नमस्ते। उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत बढ़िया है जी और आपकी प्रिपरेशन भी बहुत अच्छे से चल रही है। हाँ जी, सबको गुड इवनिंग, सबको गुड मॉर्निंग। खुशबू पूछ रहे हैं प्रीवियस ईयर कितने ईयर तक के करें? 2012 से तो करने ही चाहिए आपको, उससे पीछे आपकी मर्जी है, 2012 से तो करने ही चाहिए। हाँ चलो, ऑडिबल है तो सेशन को स्टार्ट करते हैं जी। तो my dear friends, जैसा कि आप जानते हैं, आप सभी ने सुना होगा कि Paper 1 जो इस बार आया उसके अंदर हमारे कुछ Paper 1 में से कंटेम्प्रेरी टॉपिक्स हमें करंट के टॉपिक्स देखने के लिए मिले। तो ऐसे कुछ टॉपिक थे जो कि करंट अवेयरनेस से जुड़े हुए थे, करंट सिनेरियो से जुड़े हुए थे, सीधे-सीधे सवाल थे, कोई बहुत ज्यादा टिपिकल सवाल नहीं थे। तो ऐसे सीधे-सीधे कुछ सवाल आज आपके साथ डिस्कस करेंगे। काफी सारे सवाल आपके साथ डिस्कस करने हैं, पर आज my dear friends उसमें से कुछ 20 एमसीक्यूज हमने पिक किए हैं तो कि आ-, जो कि आज आपके साथ हम डिस्कस करेंगे। तो आज की RTM Series में आप सभी का स्वागत है और अपने डिस्कशन को हम स्टार्ट करते हैं। चलो जी, तो my dear friends एक बार आगे बढ़ने से पहले जल्दी से आपको हमारे कोर्सेज के बारे में भी बता देते हैं। तो Paper 1 जो कि जनरल पेपर है उसके लिए मिनी कॉम्बो पैक, जिसके अंदर आपको, अ, यूनिट वाइज नोट्स मिल जाएंगे, प्रीवियस ईयर पेपर मिल जाएंगे और कुछ वीडियोस भी मिल जाएंगे प्रैक्टिकल टॉपिक्स पे। कंप्लीट कॉम्बो पैक पूरी प्रिपरेशन के लिए Paper 1 की, Paper 2 Commerce और Management के लिए Free Snapshot नोट्स हैं, unit wise explained past papers हैं, टेस्ट सीरीज है एनटीए वाले फॉर्मेट में, सभी यूनिट्स का वीडियो कोर्स है, सभी कोर्सेज का कॉम्बो भी आप अवेल कर सकते हैं। और अगर आप Paper 1 और 2 दोनों लेते हैं तो उसका भी आप एक अलग से कॉम्बो ले सकते हैं। एक्स्ट्रा 15% ऑफ वीडियो कोर्सेज पे प्रोमो कोड NTANET आपको अप्लाई करना है। हाँ जी, चलो तो my dear friends बढ़े आज के पहले सवाल पे।
चलो जी, पहला सवाल my dear friends आपकी स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। पहला सवाल आ चुका है स्क्रीन के ऊपर। Union finance minister on May 17 announced that the government has decided to do in the education sector, announced what the government has decided to do in the education sector in view of the coronavirus crisis. As part of the initiatives, it was also announced that dash new channels would be added under Swayam Prabha DTH initiative. आप सभी ने सुना होगा कि स्वयं प्रभा पे सवाल देखने को मिला था एग्जामिनेशन में, और उसी से जुड़ा सवाल my dear friends आज आपके साथ हम डिस्कस करने वाले हैं। थोड़ा सा चैट में जो नंबर है वो फ्लक्चुएट करता हुआ दिख रहा है मुझे। एक बार आप मुझे लाइक करके बता दीजिए कि आप सभी मेरे साथ जुड़े हुए हैं। इस वीडियो को लाइक करके एक बार मुझे जरूर बताइए कि आप मेरे साथ सभी जुड़े हुए हैं। हाँ जी, आपके आंसर्स भी मेरे पास आने शुरू हो गए हैं। अ, तो आपके आंसर आ रहे हैं ए टू, आधी अधूरी नॉलेज से चल रहे हैं हम। हाँ, नताशा ने आंसर दिया 12 का, नताशा ने आंसर दिया 12 का। ये देखिए my dear friends, हमारा जो आंसर है वो है 12। तो यहाँ पे, अ, ऑनलाइन एजुकेशन के लिए कोविड नाइनटीन के दौरान स्वयं प्रभा के जो चैनल्स हैं वो फाइनेंस मिनिस्टर ने अनाउंस किया कि हम बढ़ा देंगे और 12 चैनल जो हैं इसमें ऐड कर देंगे। तो 32 चैनल थे और अनाउंस किया कि 12 चैनल ऐड कर देंगे। और अगर हम इसकी वेबसाइट पे जाके देखते हैं, अ, स्वयं प्रभा की वेबसाइट पे चलते हैं हम, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी फिलहाल दिखा रहा है कि Swayam Prabha is a group of 34 DTH channel. तो अभी जो है इसके अंदर और चैनल आपके रेगुलर बेसिस पे ऐड होंगे, हो सकता है आपके एग्जाम से पहले पहले भी ऐड हो जाएं। तो अभी फिलहाल 34 DTH channel है, 24 इंटू सेवन बेसिस पे टीवी चलाओ, पढ़ाई करो। और टीवी के लिए आप सभी जानते हैं कि सैटेलाइट जरूरी है, तो जी सैट 15 सैटेलाइट जो है उसके थ्रू यहाँ पे ट्रांसमिशन किया जा रहा है। और यहाँ पे बोला गया कि जो चैनल अपलिंक होते हैं, अपलोड होते हैं, वो बाईसैक गांधीनगर से होते हैं। और कंटेंट कौन प्रोवाइड करता है? N P T E L, I I T, U G C, C E C, IGNOU, N C R T and N I O S. INFLIBNET जो है वो इसे मेंटेन करता है। तो यहाँ इन D T A, D T A channels में आपको higher education, school education class 9 से ट्वेल्थ तक और साथ ही कुछ करिकुलम बेस्ड कोर्सेज जो कि लाइफ लॉन्ग लर्नर्स की जो नीड्स हैं वो मीट करेंगे, वो सभी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं। तो इसके बारे में अगर हम कुछ और जानना चाहते हैं तो इसकी वेबसाइट हमने खोल रखी है और इसके स्वयं प्रभा के, ओके, रीड मोर पे चलते हैं, देखते हैं क्या कुछ और जानने के लिए मिलता है स्वयं प्रभा के बारे में। हाँ, अभी फिलहाल 34 चैनल है, बट बोला गया थ-, 12 ऐड होंगे। अब ये नंबर आपका फ्लक्चुएट करता जाएगा, नंबर आपका फ्लक्चुएट करता जाएगा। तो स्कूल एजुकेशन सबसे जुड़े चैनल हैं यहाँ पे। चलो चलते हैं अब अगले सवाल पे। हाँ, अगले सवाल पे चलते हैं।
अगला सवाल है, what was the theme of 10th edition of World Future Energy Summit 2020? अभी वर्ल्ड फ्यूचर एनर्जी समिट का 10th एडिशन हुआ था, उसकी क्या थीम है उस पर सवाल आपसे पूछा गया है। Rethinking global consumption, production, investment, embracing the future, welcoming disruption, driving the global energy transformation, valuing energy storage for off-grid renewable energy system. हाँ निशा 44 तक पहुंच जाएंगे। देखिए अनाउंस किया था कि 12 नए चैनल ऐड होंगे। अब ऐसा नहीं है ना कि 12 नए चैनल एक साथ ही ऐड कर देंगे, वो धीरे धीरे ऐड करेंगे ना, धीरे धीरे ऐड होते रहेंगे। अभी 34 हैं, हो सकता है अगले हफ्ते 2 और ऐड हो जाएं, तो आपको तो अवेयर रहना है, है ना। मैंने आपको अभी प्रेजेंट भी दिखा दिया कि प्रेजेंटली वेबसाइट पे लिखा है 34 हैं, इससे पहले 32 हुआ करते थे। और वो भी बता दिया कि अनाउंस क्या किया था हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने। आपको हमने ट्विटर का फीड दिखाया कि क्या अनाउंस किया था कि 12 नए चैनल हमारे ऐड होंगे। चलो आपके आंसर्स आने शुरू हो गए हैं। तो वर्ल्ड फ्यूचर एनर्जी समिट के बारे में भी आपके साथ डिस्कस करते हैं, उसकी वेबसाइट पे चलते हैं। तो वर्ल्ड फ्यूचर एनर्जी समिट आप यहाँ पे सबसे ऊपर देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा है ADNEC Abu Dhabi, और अगला समिट होने वाला है अप्रैल 2021 में। इससे पिछला समिट हुआ है अभी अप्रैल 2020 में। तो मैंने आपसे जो सवाल पूछा वो अप्रैल 2020 से जुड़ा हुआ था। तो क्या बताया गया कि ये वर्ल्ड की लीडिंग बिजनेस इवेंट है for future energy and sustainability. लो जी, ये है हमारा वर्ल्ड फ्यूचर एनर्जी समिट। तो अगर हम इस पिछले एडिशन की बात करें जो 10th एडिशन था 2020 का, उसकी थीम हमारी क्या रखी गई थी? उसकी थीम हमारी रखी गई थी rethinking global consumption, production and investment. तो ये थीम हमारी रखी गई थी Abu Dhabi national exhibition centre के अंदर, अबू धाबी यूएई के अंदर हर साल ये हमारा एनर्जी समिट ऑर्गेनाइज किया जाता है। फ्यूचर एनर्जी के ऊपर डिस्कशन की जाती है कि कैसे हम फ्यूचर में अपनी एनर्जी रिक्वायरमेंट्स पूरी करेंगे। और 2020 की जो थीम थी वो थी rethinking global consumption, production and investment. तो हमें कंजम्पशन को भी सोचना है, प्रोडक्शन को भी सोचना है कि कैसे अब हम ज्यादा रिन्यूएबल एनर्जी का इस्तेमाल करें और उन्हीं टेक्नोलॉजीज में अपने पैसे इन्वेस्ट करें। तो इन चीजों पर डिस्कशन यहाँ पे हुआ था इस थीम के अंदर। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी इसके बारे में। चलो जी, आ चुके हैं अगले सवाल पे। एकदम ताजा ताजा करंट अफेयर्स के सवाल आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। Name the country that has completely phased out of the hydrofluorocarbon HCFC 141B, one of the most potent ozone depleting chemical. India, US, Japan, China. आप सभी जानते हैं कि हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन हमारे लिए कितने डेंजरस हैं, हमारी ओजोन लेयर को डिप्लीट करते हैं। ओजोन लेयर हमें सूर्य से आने वाली अल्ट्रा वायलेट वायलेट किरणों से बचाती है, और अगर ओजोन लेयर डिप्लीट हो जाए तो हम तक वो किरणें पहुंच जाएंगी और हमारी हेल्थ को इफेक्ट करेंगी, हमारी आईज को इफेक्ट करेंगी, कैटरेक्ट हो सकता है, ये सब बातें कही जाती हैं, कैंसर हो सकता है हमें। तो यहाँ पे कौन सी कंट्री ने फेज आउट कर दिया जी? और आपके आंसर्स आ रहे हैं four A three C. Next answers आ रहे हैं जी आपके। लो जी, ये हमारी इंडिया की ही है न्यूज, इंडिया की ही न्यूज है। इंडिया की हमारी जो ministry of environment forest and climate change है, उसने जनवरी 2020 के अंदर प्रेस रिलीज इशू किया कि India achieves complete phase out of one of the most potent ozone depleting chemical, तो हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन 141B। और कहा गया ये हमारा इस्तेमाल होता है फोम मैन्युफैक्चरिंग एंटरप्राइजेज, जो भी फोम मैन्युफैक्चर करती हैं उसके अंदर इसे इस्तेमाल किया जाता है एज अ ब्लोइंग एजेंट। और यहाँ पे बोला गया कि हमारे देश के अंदर तो ये प्रोड्यूस नहीं होती, हम इसे बाहर से इंपोर्ट करते थे, अब इसके इंपोर्ट पे हमने प्रोहिबिशन लगा दी कि अब इसका आप इंपोर्ट ही नहीं कर सकते। अब इंपोर्ट ही नहीं कर सकते तो इंडिया में आएगी ही नहीं और इंडिया में इसका इस्तेमाल बिल्कुल ही खत्म हो जाएगा। तो इंडिया ने इस H C F C one forty one B को अब कंप्लीटली जो है फेज आउट कर दिया। इसके बेनिफिट्स भी लिखे हुए हैं कि ओजोन लेयर हील होगी, क्लाइमेट चेंज जो है हमारा वो भी हम टैकल करेंगे, इसका ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल जो है वो हाई था, ऐसा कुछ लिखा है कि अब हम low global warming potential alternative technologies की तरफ यहाँ पे बढ़ेंगे। ठीक है जी, तो ये सब बातें यहाँ पे बताई गई। तो ये हमारा इंडिया ही है जिसने फेज आउट किया है हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन को। हाँ बिल्कुल, हमारा इंडिया बहुत ग्रेट है जी। लो जी, अब ये भी बता दिया कि एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंदर इसके रूल्स जो हैं हमारी सरकार ने इशू किए हैं। 1 जनवरी 2020 से ये रूल्स आपके लागू हो चुके हैं। लो जी, अगला सवाल आपका आईटी से जुड़ा सवाल है। What is the theme of 23rd edition of National Conference on E-Governance 2020 held at Mumbai, Maharashtra, 7 to 8 Feb 2020? National Conference on E-Governance हर साल ऑर्गेनाइज की जाती है। तेईसवां एडिशन इसका ऑर्गेनाइज हुआ था मुंबई महाराष्ट्र में फरवरी 2020 में, और उसकी थीम जो है आपसे पूछी जा रही है। थीम क्या है जी? Cultural transformation, economic transformation, digital transformation या फिर ई लिटरेसी ट्रांसफॉर्मेशन। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आने वाले एग्जामिनेशंस के लिए। ये सभी सवाल जो आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं कहीं ना कहीं किसी शिफ्ट में पूछे जा सकते हैं, जैसा कि देखने को मिल रहा है। सीधे सीधे सवाल हमसे एग्जामिनर पूछ रहा है। चलिए आपके आंसर्स आने मेरे पास शुरू हुए हैं। तो माय डियर फ्रेंड्स, आपका जो आंसर है वो ऑप्शन सी का आप दे रहे हैं, बहुत बढ़िया जी आपके आंसर है यहाँ पे। हाँ, ई गवर्नेंस है तो आप डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन को कहीं ना कहीं आसानी से मार्क कर सकते थे, बाकी ऑप्शंस को एलिमिनेट कर सकते थे। तो कई बार थोड़ा सा लॉजिकली भी आप चलेंगे तो अपने आंसर तक यहाँ पे पहुंच जाएंगे। तो वही बताया गया कि दो दिन लंबा एक नेशनल कॉन्फ्रेंस ई गवर्नेंस पे ऑर्गेनाइज किया गया था, जिसकी थीम डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन थी। मुंबई के अंदर ये आपका हुआ था। और यहाँ पे बोला गया India fintech festival 2020, India's first home based global platform to promote fintech innovation will be held in Mumbai Maharashtra March 2020। तो ये भी बोला गया कि हमारा इंडिया फिनटेक फेस्टिवल भी होने वाला है मार्च 2020 के अंदर, अब ये हो चुका होगा। तो फिनटेक क्या होता है? फिनटेक के अंदर हमने फाइनेंस और टेक्नोलॉजी दोनों को जोड़ दिया। अगर हम ऐसी टेक्नोलॉजीज लेकर आते हैं जिससे हम अपने फाइनेंशियल वर्ल्ड को इन्फ्लुएंस करते हैं, जैसे आज की डेट में सब डिजिटल पेमेंट्स हो रही हैं, तो वो सब आपका फिनटेक के अंदर आपका आ जाता है। तो national conference on e governance की पूरी एक साइट भी है और वो साइट हमने आपके लिए खोली थी, ये रही, बिल्कुल ये साइट आपके लिए हमने पहले से खोल के रखी थी। Department of administrative reforms and public grievances, DARPG इसे प्यार से बुलाते हैं। ये हमारी ministry of electronics and IT के साथ ऑर्गेनाइज करता है national conference on e governance. 1997 से हर साल ये कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज हो रही है, तो इस बार ये 23वीं कॉन्फ्रेंस थी और ये फरवरी 2020 के अंदर मुंबई महाराष्ट्र के अंदर हुई थी। तो ये बातें my dear friends इसके बारे में आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे हमारे अवार्ड्स भी दिए जाते हैं, national conference on e governance awards भी दिए जाते हैं। देखो ये बोला गया कि अवार्ड्स भी दिए जाते हैं, year wise list of awards अगर हम देखें यहाँ पे तो लिस्ट भी दे रखी है अवार्ड्स की। आई थिंक 2020 का है इसके अंदर कि नहीं है? नहीं, तो अपडेट ही नहीं किया इन्होंने, अभी 2020 वाला तो नहीं है इसके अंदर लिस्ट ऑफ अवार्ड। बट ये आपके लिए होमवर्क रहेगा कि आप जरूर चेक कीजिएगा कि 2020 में किस किस को अवार्ड मिला है, ये आप जरूर एक बार चेक कीजिएगा कि किस किस को अवार्ड मिला 2020 के अंदर, ठीक है जी। चलो अब बढ़ते हैं आज के अगले सवाल की तरफ। Question number 5, which Indian city hosted the National Water Conference with the guidelines Right to Water Act and Water Rights Act in Feb 2020? तो कौन से सिटी ने नेशनल वाटर कॉन्फ्रेंस जो थी वो होस्ट की थी 2020 फेब के अंदर? यूपी, केरला, असम, एमपी। बिल्कुल सीधा सवाल है और ऐसे ही सवाल एग्जामिनेशन में पूछे जा रहे हैं। नेशनल वाटर कॉन्फ्रेंस ये my dear friends हमारी ऑर्गेनाइज की थी, मध्य प्रदेश ने ये ऑर्गेनाइज की थी। हमारे मध्य प्रदेश के सीएम ने इसे इनॉग्रेट किया था नेशनल वाटर कॉन्फ्रेंस को। भोपाल मध्य प्रदेश के अंदर इसे ऑर्गेनाइज किया गया था। भोपाल हमारी मध्य प्रदेश की कैपिटल है। और ये कॉन्फ्रेंस क्यों ऑर्गेनाइज की गई? To finalise the guidelines of right to water act और water rights act and also discuss the water crisis in the state and also making the state a water rich state. तो मध्य प्रदेश के अंदर कुछ राइट टू वाटर एक्ट लाने की बात हो रही है और उसी को डिस्कस करने के लिए ये नेशनल वाटर कॉन्फ्रेंस जो है वो ऑर्गेनाइज की गई थी। तो ये my dear friends एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको याद रखना है। हाँ चलो जी, यूपी गलत है जी, यूपी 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 आ रहे हैं इतने सारे, यूपी गलत है, इसका आंसर एमपी है। यूपी किसी और का आंसर था। यूपी वाला सवाल एग्जामिनेशन में पूछा था कि कौन सी स्टेट ने ग्राउंड वाटर एक्ट पास किया, वो ग्राउंड वाटर एक्ट वाली का आंसर यूपी था।
हाँ चलो अगला सवाल है, which Indian public sector undertaking PSU signed MOU with Energy Efficiency Service Limited EESL for installing 1000 public electrical vehicle charging station. तो किस, किसने हमारा मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग मेमोरेंडम ये साइन किया ईईएसएल के साथ, ताकि हम इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशंस हमारे देश में लगा सके। इनमें से कौन सी सरकारी अंडरटेकिंग ने ये एमओयू साइन किया है, ये आपसे सवाल पूछा गया है। ये सवाल आपसे पूछा गया है। Coal India Limited, NTPC, DRDO, BSNL, किसने साइन किया जी? हाँ, यूपी जो है ग्राउंड वाटर है, यूपी ग्राउंड वाटर वाला है। एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये भी आपके लिए, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि हम जो है फ्यूचर में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ मूव करना चाह रहे हैं, क्लीन एंड ग्रीन एनर्जी की तरफ बढ़ना चाह रहे हैं, और उसी कॉन्टेक्स्ट में एक बहुत बड़ा चैलेंज निकल कर आता है कि हम इलेक्ट्रिक व्हीकल तो खरीद लेंगे बट उसे चार्ज कहाँ करेंगे, चार्जिंग स्टेशन तो है ही नहीं देश में। और उन्हीं को बढ़ाने के लिए ये एमओयू साइन किया है। किसने साइन किया है? ये आपका बीएसएनएल ने साइन किया है। तो ये भी आपको याद रखना है कि रिसेंटली बीएसएनएल ने ऐसा एमओयू साइन किया है, एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। लो जी, अगले सवाल पे आ चुके हैं, अगले सवाल की तरफ आ चुके हैं। Name the first Indian state UT which achieved 100% LPG coverage due to implementation of Pradhan Mantri Ujjwala Yojana scheme. Sir यहाँ पे आपने हमारी फोर्थ ऑप्शन तो उड़ा ही दी, चलिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, फोर्थ ऑप्शन गलती से उड़ गई है और वही यहाँ पे आंसर था हमारा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखिए आपको बताता हूँ इसके बारे में। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना सरकार ने क्यों चलाई थी? क्योंकि सरकार चाहती है कि सब लोग एलपीजी सिलेंडर का इस्तेमाल करें। जो पुरानी चूल्हा जला के टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल किया जाता था, गोबर जला के खाना पकाया जाता था, तो उन सब चीजों को हम जो है अब पीछे छोड़ना चाहते हैं, क्योंकि वहां पे कहीं ना कहीं घर के अंदर इंडोर पोल्यूशन होता है, घर की जो महिलाएं हैं जो उन पे काम करती हैं उनकी हेल्थ खराब होती है, और इसीलिए ये योजना सरकार ने चलाई थी एलपीजी कवरेज को बढ़ाने के लिए। और अभी जो है हमारी हिमाचल प्रदेश पहली स्टेट बन चुकी है जिसके अंदर 100% एलपीजी कवरेज हो चुकी है इस स्कीम के अंदर। तो ये my dear friends एक इंपॉर्टेंट फैक्ट था जो कि आपको याद रखना है। चलिए चलो सवाल नंबर 8 पे हम पहुंच चुके हैं। According to Economist Intelligence Units, the Worldwide Education for the Future Index 2019 report, Finland topped the index and India's rank in the index. तो ये my dear friends एक इंडेक्स रिलीज हुआ है, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट EIU ने World Wide Education for the Future Index launch किया है। एजुकेशन से जुड़ा हुआ इंडेक्स है तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। और इस इंडेक्स में इंडिया का स्थान कितना है, इंडिया का रैंक क्या आया है, वो आपसे पूछा गया है। 35, 38, 40, 47, इंडिया का क्या रैंक आया है वो आपसे पूछा गया है। विनोद शुक्ला कह रहे हैं बेड़ा गर्क हो गया। अच्छा जी, नहीं होने देते आपका बेड़ा गर्क, चिंता मत कीजिए। आपके साथ ढेर सारे अच्छे अच्छे सवाल डिस्कस करेंगे और आज कर भी रहे हैं। हाँ, तो my dear friends, ये जो है इस इंडेक्स के अंदर इंडिया को थर्टी फिफ्थ पोजीशन मिली, पहले फोर्टीएथ मिली थी, तो इंडिया का रैंक यहाँ पे इंप्रूव हुआ। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट का ये हमारा रिपोर्ट है, इंडेक्स है, और इस इंडेक्स को टॉप किया फिनलैंड ने, उसके बाद स्वीडन है और उसके बाद न्यूजीलैंड है। तो इंडिया का रैंक यहाँ पे इंप्रूव हुआ और थर्टी फिफ्थ पोजीशन पे है इंडिया इस एजुकेशन के इंडेक्स में। तो ऐसे कुछ Current Affairs हैं। नाइस एनजे पूछ रहे हैं जी कितने Current Affairs हैं। Current Affairs बहुत सारे हैं, सारे आज आपके साथ डिस्कस करूंगा तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे, इसीलिए थोड़े थोड़े करके आपके साथ रेगुलरली डिस्कस किया करेंगे बीच बीच में। हाँ, सवाल नंबर नौ जो है वो आपका वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे से जुड़ा है। World wildlife day celebrated on third March every year to raise awareness of the world's wild animals and plants. What is the theme of World Wildlife Day 2020? 2020 का जो वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे है उसकी थीम्स क्या है? Future of wildlife is in our hands, listen to the young voices, sustaining all life on earth, या फिर बिग कैट्स। तो वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे पे ये आपका सवाल पूछा गया है। ये डे थर्ड मार्च को मनाया जाता है। इसकी वेबसाइट हमने खोली है, आपको लेकर चलते हैं वहां पे। आ, किधर चली गई? हाँ ये रही। World wildlife day third March को, जैसा आप देख रहे हैं ऊपर लिखा हुआ है, और इसके बारे में भी कुछ बताया गया है कि हमारा 2013 के अंदर यूनाइटेड नेशंस ने ये डिसाइड किया कि जो थर्ड मार्च है उसे हम वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे के फॉर्म में मनाएंगे। क्यों मनाएंगे? क्योंकि इस दिन हमारी साइट्स कन्वेंशन जो थी वो साइन हुई थी। सर साइट्स कन्वेंशन कौन सी है? Convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora. तो जो हमारे वाइल्ड फ्लावर्स हैं, वाइल्ड प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, उनकी ट्रेड को कंट्रोल करने के लिए कन्वेंशन साइन हुई थी थर्ड मार्च को। तो इसीलिए इस, इस डे को हमारा वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे मनाया जाने लगा। और जो इस बार कॉन्फ्रेंस हुई थी हमारी ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर, उसकी थीम भी यहाँ पे आपको बता दी गई, sustaining all life on earth. This aligns with sustainable development goals one, twelve, fourteen and fifteen. तो ये कहीं ना कहीं आपके जुड़े होंगे बायोडाइवर्सिटी से, वाइल्ड लाइफ से, और यहाँ पे इसीलिए हमारा आंसर जो है वो बनेगा option number three. Option three answer बनेगा sustaining all life on earth. तो ये my dear friends इसकी हमारी थीम है। दसवें सवाल की तरफ बढ़ चुके हैं। Union Ministry of Environment, Forest and Climate Change has sanctioned 33 crore financial assistance to Kaziranga Tiger Reserve under Project Tiger Scheme. Kaziranga National Park जो है कौन सी स्टेट में लोकेटेड है, ये आपसे पूछा गया भाई। काजीरंगा को 33 करोड़ रुपए दिए हैं मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट ने, और आपसे पूछा जा रहा है काजीरंगा कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? महाराष्ट्र, असम, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, कौन सी स्टेट में लोकेटेड है काजीरंगा नेशनल पार्क? बहुत इंपॉर्टेंट है जी, आप सभी ने पढ़ा होगा वन हॉर्न्ड राइनोसोरस जो है वो यहाँ इस नेशनल पार्क में पाया जाता है, और एक टाइगर रिजर्व भी है।
और कौन सी स्टेट में लोकेटेड है ये आपको पता, बिल्कुल जी बिल्कुल असम के आंसर आ रहे हैं और असम का आंसर आपका बिल्कुल ठीक है। हाँ, इसमें तो कुछ ज्यादा मुझे समझाने वाला भी नहीं है। असम के अंदर आपका काजीरंगा नेशनल पार्क है जिसके अंदर आपका टाइगर रिजर्व भी है। हाँ बिल्कुल, एमपी में नहीं है जी, गलती मत कीजिए, एमपी के अंदर नहीं है, असम के अंदर है। बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, अक्सर न्यूज में रहता है, ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ वन हॉर्न्ड राइनोसोरस मिलता है हमारे पूरे देश के अंदर, यहाँ पे मिलता है। हाँ चलो, अ, सवाल नंबर 11 की तरफ बढ़ चुके हैं जी। 10 सवाल आपके साथ डिस्कस हो चुके हैं। सवाल नंबर 11 है, name the Indian state which is going to launch a digital literacy drive named I am also digital to create awareness about e governance. तो कौन सी स्टेट ने एक डिजिटल लिटरेसी ड्राइव जो है ऑर्गेनाइज की है, लॉन्च की है अपने स्टेट के अंदर ई गवर्नेंस को ज्यादा प्रमोट करने के लिए? केरला, कर्नाटका, तेलंगाना, तमिलनाडु। हाँ, ये भी एक सीधा सवाल है, मैं मानता हूं एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से 100% रेलिवेंट है ये सवाल। हाँ बिल्कुल, असम आपकी स्टेट है तो आपको तो पता ही होगा। हाँ बिल्कुल, आपको तो पता ही होगा असम अगर आपकी स्टेट है तो। इसका भी my dear friend सीधा सीधा जवाब है कि केरला जो है वो लॉन्च कर रही है digital literacy drive I am also digital, ताकि वो लोगों के बीच में अवेयरनेस फैला सके कि कैसे ई गवर्नेंस का इस्तेमाल ज्यादा से ज्यादा करना चाहिए। हमारी जो गवर्नमेंट है वो ज्यादा से ज्यादा सर्विसेज आपकी ऑनलाइन दे रही है, इलेक्ट्रॉनिकली दे रही है, और लोगों को उसका बेनिफिट भी यहाँ पे उठाना चाहिए। तो ये भी my dear friends एक इंपॉर्टेंट फैक्ट जो कि आपको याद रखना है। और उम्मीद करते हैं सवाल जो आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं आपको पसंद आ रहे हैं। अगर आपको पसंद आ रहे हैं तो आप जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिए। आपके लाइक्स जो हैं वो मुझे दिखने चाहिए यहाँ पे, तभी मुझे मोटिवेशन मिलता है, तभी मुझमें जोश आता है कि आपके लिए काम करूं, है ना। वरना यूट्यूब वाले हमें कहाँ कुछ देते हैं कि हम आपके लिए काम करें। ये तो आपके लाइक्स हैं, आपका प्यार है जो हमें मोटिवेट करता है आपके साथ रेगुलर जुड़ने के लिए। हाँ, तो इसका आंसर हमारे पास है केरला। अगले सवाल की तरफ बढ़ रहे हैं, बट अगेन आपको लाइक जरूर करना है इस वीडियो पे। क्वेश्चन नंबर 12 जो है अब आपकी स्क्रीन पे आ गया है। Name the Indian state which topped the list for domestic solar rooftop installations throughout the country as on 2nd March 2020. तो हमारे देश के अंदर हमारी जो छतें हैं, रूफटॉप है, वहां पे सोलर इंस्टॉलेशन को बढ़ाने की बात की जा रही है। और कौन सी स्टेट में सबसे ज्यादा रूफटॉप इंस्टॉलेशंस की गई हैं वो आपसे सवाल पूछा गया है। कौन सी स्टेट ने टॉप किया है डोमेस्टिक सोलर रूफटॉप इंस्टॉलेशंस के अंदर? पंजाब, महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु, किसने टॉप किया है ये आपसे सवाल पूछा गया है। किसने टॉप किया है ये आपसे सवाल पूछा गया है। तो my dear friends यहाँ पे आपको जो याद रखना है वो याद रखना है कि हमारे गुजरात ने टॉप किया है। गुजरात जो है फर्स्ट आया है in the list for domestic solar rooftop installation throughout the country with 64% of the domestic solar installation. इसके बाद है हमारा महाराष्ट्र।
हाँ बिल्कुल नए नए सवाल ही आपके साथ डिस्कस करेंगे, क्योंकि एनटीए ने कुछ ऐसे सवाल ही हमारे Paper 1 में पूछे हैं जो कि पहली शिफ्ट में अभी, अभी कंडक्ट हुए हैं। कुछ अभी जो शिफ्ट हो चुकी है उनमें जो सवाल पूछे गए हैं उनके बेसिस पे ये सवाल आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। हाँ तो आगे बढ़ गए हैं जी तेरहवें सवाल की तरफ। तेरहवां सवाल, name the first company in India which is to begin supply of B S six fuel across the country. तो बी एस सिक्स फ्यूल की तरफ हम अब आगे बढ़ रहे हैं। आप सभी जानते होंगे कि अब जो है हम बी एस फोर से बी एस सिक्स की तरफ बढ़ गए हैं। क्यों बढ़ गए हैं? क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारे जो व्हीकल्स हैं वो पोल्यूशन कम करें, और इसीलिए अब हम बी एस फोर से बी एस सिक्स नॉर्म्स पे बढ़ चुके हैं। और बी एस सिक्स जो नॉर्म्स है उनके लिए अलग से एक फ्यूल डेवलप करना पड़ेगा, और उसकी सप्लाई करने वाली पहली कंपनी कौन सी बनी है जी? Gas authority of India limited, Bharat petroleum corporation limited, Hindustan petroleum corporation limited, Indian oil corporation. Vinod Shukla, current के कोई कुछ सोर्स प्रोवाइड कर दीजिए। कोई सोर्स नहीं है, मैंने बहुत मुश्किल बहुत मेहनत से दो दिन लगाए हैं ये सवाल सभी आपके लिए ढूंढने के लिए, क्योंकि करंट अगर आप सर्च करेंगे तो आपको Current Affairs इन जनरल मिलेंगे, बट UGC NET के लिए कोई आपको सॉर्ट करके नहीं देगा कि UGC NET के लिए आप ये पढ़ लो। ये हमें खुद से मेहनत करनी पड़ती है कि कौन से Current Affairs हमारे यूजीसी के लिए रेलेवेंट होंगे। आप आईएएस के लिए Current Affairs ढूंढने जाओ, बैंकिंग एग्जाम के लिए ढूंढने जाओ, बहुत सारे मिलेंगे, बट यूजीसी के लिए नहीं मिलेंगे, आपको छांट के निकालने पड़ेंगे। हाँ बिल्कुल, बीएस जो है वो भारत स्टेज नॉर्म्स है, भारत स्टेज नॉर्म्स, बीएस का मतलब है भारत स्टेज, ये हमारे यूरो नॉर्म्स पे के बेसिस पे बनाए गए हैं। तो my dear friends, Indian Oil Corporation IOC जो है वो पहला कंपनी बना है जो कि हमारा बी एस सिक्स फ्यूल जो है हमें सप्लाई करेगा। तो बी एस सिक्स बताया गया कि बी एस सिक्स जो है हमारा it is ultra low sulphur grade fuel to reduce pollution from vehicles in the air. तो ये रही बी एस सिक्स की बात। हाँ लो जी, अगला सवाल, और यही सवाल जो है आपके एग्जामिनेशन में पूछा भी गया है। Name the person who has been appointed as the ambassador of World Wildlife Fund, India's Environment Education Program. India's Environment Education Program WWF का उसके एम्बेसडर किसे अपॉइंट किया गया? रानी रामपाल, विराट कोहली, विश्वनाथन आनंद, शरद कमल। हाँ बताइए किसे अपॉइंट किया गया? ये सवाल पूछा गया है एग्जामिनेशन में, ये तो आपको पता ही होगा। आप आपके एग्जामिनेशन में पूछ चुके हैं। अभी सितंबर 2020 का एग्जामिनेशन जो हमारा हुआ था 24 सितंबर को, उसमें यह सवाल पूछा गया था। हाँ थैंक यू जी। हाँ आप हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, वही हमारे लिए थैंक यू है।
हाँ, विश्वनाथन आनंद, बिल्कुल सही। विश्वनाथन आनंद को एम्बेसडर अपॉइंट किया गया है हमारे डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया के एनवायरमेंट एजुकेशन प्रोग्राम के लिए। तो हो सकता है ये सवाल दोबारा पूछ लें, तो ये आपको पता होना चाहिए। हाँ, विश्वनाथन आनंद बिल्कुल इसका सही आंसर है। आप सभी के आंसर्स बहुत बढ़िया हैं। अगला सवाल है, Norway topped the world press freedom index 2020। Sir ये प्रेस फ्रीडम पे कहां पे आ गए आप? एनवायरमेंट के सवाल तो करवा रहे थे, मुझे सही लग रहा था, अब ये प्रेस फ्रीडम कहां से हमारे Paper 1 से जुड़ा है? तो माय डियर फ्रेंड्स, कम्युनिकेशन के अंदर आपका लास्ट में है मास कम्युनिकेशन, मास मीडिया, तो उसके अंदर जो है आपका प्रेस भी आता है, और इसीलिए सवाल आपके लिए ढूंढ कर लाए हैं कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2020 नॉर्वे ने टॉप किया। इसे कंपाइल किया था पेरिस बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है आरएसएफ, रिपोर्टर सैंस फ्रंटियर, यानी कि रिपोर्टर विदाउट बाउंड्रीज। उसके अंदर इंडिया का रैंक कितना आया, इंडिया वाले कितना अपनी प्रेस को फ्रीडम देते हैं, कितना रैंक आया, 142, 110, 135, 120। ये तो क्लियर है कि इंडिया बहुत पिछड़ा हुआ है, बहुत पीछे चल रहा है हमारा इंडिया, बट रैंक कितना आया है ये आपसे सवाल यहाँ पे पूछा गया है। हाँ, विश्वनाथन आनंद, ये बहुत बढ़िया आपका जवाब था। अगले सवाल का आंसर मैं आपको बता देता हूं जी। अगले सवाल का आंसर है 142। इंडिया बहुत पीछे है जी, इंडिया का रैंक पिछली बार से और ज्यादा गिर गया, पहले 140 था, 142 हो गया। तो यहाँ वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2020 180 कंट्रीज को एनालाइज किया और वहां पे बताया कि हमारा जो इंडिया का रैंक है, अ, अ, इंडिया का रैंक है वो यहाँ पे 142nd निकल कर आया। It is compiled by Paris based organisation reporters without borders, और नॉर्वे ने टॉप किया है। ऐसी कुछ बातें आपसे बताई गई हैं। Uh, this decline in ranking is showing an improvement in the security of Indian media as in 2019, as there was no murders of journalists were recorded as against 6 in 2018. तो ऐसी कुछ बातें यहाँ पे बताई गई हैं कि इंडिया का रैंक यहाँ पे डिक्रीज कर गया 140th से, नहीं सॉरी, uh, यहाँ पे हमने गलत बता दिया क्या, uh, rank of India has decreased by 2 places to 142nd from, नहीं ठीक है 142nd ही हो गया इंडिया का रैंक, हाँ बिल्कुल सही बताया, 142nd है, 142nd आपको याद रखना है। हाँ <laughs> चलो ठीक है। World press freedom day was celebrated annually on 3 May. What is the theme of the day for year 2020? Sir theme वाले सवाल आपने बहुत सारे पूछ लिए, तो थीम की तो आप एक लिस्ट ही बना लेना। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे 2020 की क्या थीम थी ये आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है। Uh, keeping power in check, media justice and rule of law, critical minds, media's role in advancing peaceful, just and inclusive societies, journalism without fear or favor, media for democracy, journalism and elections in the times of disinformation.
World press freedom day, यहाँ पे पहले तो आपको ये याद रखना है कि थर्ड मई को इस डे को सेलिब्रेट किया जाता है, ये भी आपको याद रखना है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। अब थर्ड मई तो हाल ही में कुछ ज्यादा पुराना तो नहीं है, थर्ड मई को ये डे सेलिब्रेट किया जाता है। और 2020 की जो थीम है वो है जर्नलिज्म विदाउट फियर और फेवर। तो ये भी माय डियर फ्रेंड्स आपको याद रखना है, 1993 से ये डे हमारा सेलिब्रेट किया जाता है। Theme of this year's World Press Freedom Conference is journalism without fear और फेवर। ये कौन सेलिब्रेट कराता है? ये आपका, अ, यूनेस्को जो है, यूनाइटेड नेशंस जो है वो इससे जुड़ा है। हाँ ठीक है जी, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें इसके बारे में जो कि याद रखनी है। हाँ जी, आंसर थ्री है, बहुत बढ़िया आंसर्स आपके। अ, चलिए इस, इस सवाल का आंसर बताइए। Which state UT government has renamed environment ministry as environment and climate change ministry in June 2020? कौन सी स्टेट ने अपना एनवायरमेंट मंत्रालय का नाम बदलकर एनवायरमेंट एंड क्लाइमेट चेंज मंत्रालय किया है जून 2020 के अंदर? तो हाल ही का सवाल है, महाराष्ट्र, एमपी, हरियाणा, उड़ीसा, कौन सी स्टेट ने चेंज किया? तो जैसे आपसे ग्राउंड वाटर का सवाल पूछा था ना, बिल्कुल सेम लाइंस पे ये सवाल है, बिल्कुल सेम लाइंस पे सवाल है। तो आपको याद रखना है जी कि हमारी महाराष्ट्र ने नाम चेंज किया है, अपने एनवायरमेंट मिनिस्ट्री का नाम चेंज किया, environment and climate change ministry कर दिया। अब क्लाइमेट चेंज पे भी फोकस यहाँ पे एम्फेसिस किया जाएगा। नाम चेंज करने से वैसे तो कुछ नहीं होता, एक्चुअल में काम करो तभी मजा है। चलो फिर भी नाम चेंज करना कहीं ना कहीं एक पहली शुरुआत हमारे लिए बन गई है। हमारी जो इंडिया की एनवायरमेंट मिनिस्ट्री है नेशनल लेवल पे, उसका नाम तो पहले ही ministry of environment forest and climate change है, बट मायने वो रखता है काम कितना किया जा रहा है क्लाइमेट चेंज को रोकने के लिए। हाँ जी बिल्कुल विनोद शुक्ला, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एक्चुअली करंट के ना जो सवाल हैं उसके अंदर कोई सिर पैर नहीं है, वो सीधे सवाल, सीधे सवाल हैं, फैक्चुअल सवाल हैं जो कि आपको याद करने हैं। अब जो चीज याद करनी है, जो चीज का आपको रट्टा लगाना है, उसके कोई आपको कंसेप्चुअल क्लैरिटी नहीं कुछ होएगी, इसलिए आपको सिर से ऊपर से जा रहे होंगे, तो आपको याद कर लेंगे, आपके सिर के नीचे से चले जाएँगे, <laughs> कोई दिक्कत की बात नहीं है। कौन सी मिनिस्ट्री अभी सेलिब्रेट कर रही है 2 वीक लॉन्ग Sankalp Parv initiative of plantation of trees? बताओ जी, ट्रीज के प्लांटेशन को बढ़ावा देने के लिए कौन सी मिनिस्ट्री 2 वीक लॉन्ग संकल्प पर्व सेलिब्रेट कर रही है? तो इसका भी आंसर आपको बता देते हैं जी। हाँ, इसका भी आंसर आपको बता देते हैं। हाँ बिल्कुल, पीडीएफ मिल जाएगी टेलीग्राम पे। अ, हमारी ministry of environment forest and climate change, आपको लग रहा होगा, बिल्कुल लग रहा होगा कि ये सेलिब्रेट कर रही है, बट ऐसा नहीं है, ये संकल्प पर्व है। संकल्प पर्व जो हमारा है वो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर सेलिब्रेट कर रही है। क्यों सेलिब्रेट कर रही है? हमारी इंडिया की हर्बल वेल्थ को बढ़ाने के लिए, हमारी जो हर्बल वेल्थ है उसे बढ़ाने के लिए, क्लीन और हेल्दी एनवायरनमेंट को प्रमोट करने के लिए हमारी जो कल्चर मिनिस्ट्री है वो एक संकल्प पर्व सेलिब्रेट यहाँ पे कर रही है।
हाँ, तो ये भी माय डियर फ्रेंड्स आपको याद रखना है। आप आंसर मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट लगाकर आ सकते थे, बट आंसर आपका मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर है और इसी पॉइंट पे आपको एग्जामिनेशन में कंफ्यूज कर सकते हैं, इसीलिए सवाल आपसे ये पूछा गया है। हाँ बिल्कुल सभी के आंसर 4 दिख रहे हैं मुझे। <laughs> चलो कोई बात नहीं, अब गलती कर दी, एग्जामिनेशन में गलती नहीं करोगे, मुझे पता है, मुझे विश्वास है आप पे कि आप दोबारा गलती नहीं करोगे। एक बार ही गलती करते हो, एक बार की गलती माफ है, दूसरी नहीं है। चलो अगला बताओ, अगला आईटी से जुड़ा हुआ है। सर आप तो पता नहीं आईटी से भी पूछ रहे हैं, एजुकेशन से भी पूछ रहे हैं, एनवायरनमेंट से भी पूछ रहे हैं, कहाँ कहाँ से पूछ रहे हैं, आपने कम्युनिकेशन मास मीडिया से भी पूछ दिए। सर एग्जामिनेशन ऐसा भी हो सकता है, एग्जामिने-, एग्जामिनर ऐसे भी सवाल पूछ सकता है, कुछ भी पूछ सकता है। जब से उन्होंने ये ग्राउंड वाटर एक्ट और विश्वनाथन आनंद वाला सवाल पूछा ना, स्पेशली ये विश्वनाथन आनंद वाला, तो भाई उनका लेवल अब ऐसा हो गया कि कोई भी फैक्चुअल चीज भी आपसे उठा के पूछ सकते हैं। तो ये सवाल आपसे है, what is a shopper which was sometimes seen in news recently, e commerce website, malware, robot, electric vehicle for shopping. Shopper क्या है ये आपसे पूछा गया है। अ, करंट से देखिए, करंट से 2 या 3 सवाल आ सकते हैं, मिनिमम 2 से 3 सवाल आ सकते हैं, हो सकता है ज्यादा भी आ जाएं, हो सकता है ज्यादा भी आ जाएं। देखने को मिल रहा है कि करंट कंटेम्प्रेरी के सवाल आ रहे हैं। अब देखिए ऐसा नहीं है कि आप न्यूज़पेपर ही खोल के बैठ जाएं, उसी पे अब 20-25 दिन लगा दें, ऐसा हम नहीं कर सकते। बट हम ये कर सकते हैं कि जो हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं कुछ क्वेश्चंस, कि ये क्वेश्चंस तो पढ़ ही लो, कि कम से कम उन्हें तो पढ़ लें, उन्हें तो याद कर लें। हमने मेहनत करके आपके लिए सवाल ढूंढे हैं करंट अफेयर से, कम से कम आपको इन्हें तो पढ़ ही लेना चाहिए। मैं नहीं कह रहा कि आप पूरे न्यूज़पेपर उठा लो, पूरी मैगजीन्स ले आओ मार्केट से, प्रतियोगिता दर्पण, जीके टुडे, ये सब मैगजीन ले आओ, मैं नहीं कह रहा आपसे, बट मैं कह रहा हूं कि कम से कम आप इतना तो पढ़ लो, इतना कम से कम पढ़ लो। हाँ, तो ये हमारा जो शॉपर है ये माय डियर फ्रेंड्स एक मालवेयर है, रोबोट नहीं है, ये हमारा मालवेयर है। देखिए ये अभी न्यूज थी रिसेंटली, ये देखिए आप जनवरी 2020 की न्यूज है ये हमारी कि 14% Indians affected by shopper malware. ये एक नई ट्रोजन एप्लीकेशन है, अ, जो कि हमारी शॉपिंग ऐप की जो रेटिंग्स है उनकी इंस्टॉलेशंस है और हमारी एड्स को प्रमोट करने के लिए जो कि यूजर्स को अनॉय करती हैं, तो इसके लिए ये एक मालवेयर है जो कि आपके फोन में आ गया तो आपको उल्टी सीधी ऐड देता रहेगा, आपको अनॉय करता रहेगा, शॉपिंग एप्लीकेशंस डाउनलोड करने के लिए आपको बोलता रहेगा। तो ये कैस्पर स्काई जो है उन्होंने बताया कि ऐसा जो है एक मालवेयर, एक ट्रोजन एप्लीकेशन जो है अभी लोगों को तंग कर रहा है। तो इसका आंसर हमारे पास क्या होने वाला है? इसका आंसर होने वाला है मालवेयर। ये हमारे लिए एक मालवेयर है, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर 2। लो जी, ट्वेंटियथ क्वेश्चन पे आ चुके हैं, ट्वेंटियथ क्वेश्चन पे आ चुके हैं। Union cabinet has approved EMC 2.0 scheme. The scheme is associated with which field? Ease of doing business, electronic manufacturing, electricity generation, election management.
EMC 2.0 scheme, sir आपने हमसे सवाल पूछा है तो हमारे किसी ना किसी सेगमेंट से जुड़ी होगी ये, और हमारा जो सेगमेंट यहाँ पे हमें लग रहा है कि जुड़ा हुआ हो सकता है वो एक तो इलेक्शंस हो सकता है, इलेक्ट्रिसिटी भी हो सकता है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस तो सर Paper 1 का नहीं लग रहा है, तो इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग सबसे ज्यादा लग रहा है आंसर हमें। क्या यही आंसर है? बिल्कुल यही आंसर है जी, बिल्कुल यही आंसर है आपका, इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग ऑप्शन 2 आपका आंसर है, इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग। EMC 2.0 scheme जो लॉन्च की है यूनियन कैबिनेट ने, उसका क्या मकसद है? उसका मकसद है इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग को बूस्ट करना। अनिल होती कह रहे हैं 81 टाइप्स ऑफ वायरस, समझ नहीं पाया आपकी बात को, क्या कहना चाह रहे हैं आप? चलिए, तो ये my dear friends आज आपके साथ डिस्कशन था जहां पे आपके साथ कुछ हमने करंट अफेयर से जुड़े हुए Paper 1 के एमसीक्यू डिस्कस किए और साथ-साथ कोशिश रही हमारी कि आपको इनसे जुड़ी हुई कुछ बातें बताएं, इनकी वेबसाइट पर लेकर चलें ताकि आपके दिमाग में ये बातें सेट हो जाएं। एक बार पढ़ लेने से हो सकता है बातें दिमाग में ना सेट हो, बट उनके ऊपर कुछ डिस्कशन कर लेने से, उनकी वेबसाइट देख लेने से बातें थोड़ी लंबे समय तक हमारी दिमाग में सेट हो जाती हैं। और इसीलिए ये डिस्कशन आज आपके साथ किया। अगर आपको ये डिस्कशन हमारा पसंद आया है तो उम्मीद करते हैं आपने इस वीडियो को लाइक कर दिया है, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लिया है और आपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दिया है। देखिए, आप अगर आपसे कोई क्वेरी है तो आप पूछ सकते हैं, हमें मेल कर सकते हैं, व्हाट्सएप या कॉल कर सकते हैं। रेगुलर अपडेट्स के लिए फेसबुक और टेलीग्राम पे हमारे साथ जुड़ सकते हैं और हमारी वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं, अ, हमारे कोर्सेज के बारे में जानने के लिए और हमारे बारे में जानने के लिए। Free learning app Google Play Store से डाउनलोड कर सकते हैं अपने एंड्रॉयड फोन्स पे। Everstudy Classes के नाम से ऐप आपको मिल जाएगी। हाँ, तो आपके हाँ मैसेजेस आ रहे हैं, thank you sir. चलो बहुत बढ़िया, आपको हमारा सेशन पसंद आया। देखिए, हम कुछ करना चाह रहे थे क्योंकि हमें फील हुआ कि जो क्वेश्चन आ रहे हैं करंट अफेयर्स के, उनकी तैयारी कहीं ना कहीं हमारी अधूरी है, हम उनके लिए कहीं ना कहीं प्रिपेयर्ड नहीं है। तो इसीलिए करंट अफेयर्स पे हम आपके साथ अब कुछ आने वाले दिनों में ऐसे एमसीक्यूज डिस्कस करते रहेंगे रेगुलर बेसिस पे। हाँ सब most welcome Kriti, Monika, Sonia, Natasha, Nisha, Sumit, Trinath, Tannu, Naveen, Pankaj, हमें भी बहुत अच्छा लगा आपके साथ जुड़ के, श्रुति, अनिल, चाणक्य। हाँ, पीडीएफ अपलोड कर रहे हैं अभी जी, most welcome Vikas, PDF upload कर रहे हैं, अभी अपलोड कर रहे हैं टेलीग्राम चैनल पे, अभी पीडीएफ आ जाएगी आपके लिए, सेशन को एंड करते ही पीडीएफ आ जाएगी।
चलो तो मैं इस सेशन को एंड कर रहा हूं। आप अपनी पढ़ाई को एंड मत कीजिए, पढ़ाई करते रहिए। मैनेजमेंट वालों का एग्जाम तो आने ही वाला है, तो बिल्कुल आप अपनी पढ़ाई कंटिन्यू रखिए और इन सवालों को मिस मत कीजिए। इन सवालों को भी आप एक बार जरूर गो थ्रू कीजिए। हो सकता है डायरेक्ट सवाल यहां से अटक जाए, मैं नहीं कह रहा हंड्रेड परसेंट आएगा, बट जो चीज आपको पक्की पकाई मिल रही है कम से कम उसे तो एक बार देख ही लेना चाहिए। तो thank you ji, bye bye, take care, all the best.